जय हिंद, नमस्कार, मैं अमन कुमार पांडे आप लोग को bright publication के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे और आशा करता हूं कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। यदि आप में से कोई भी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें, ठीक है। तो चलिए आइए हम लोग आते हैं आज क्लास नाइन्थ के चैप्टर टेन के एक्सरसाइज दस पॉइंट पाँच, ठीक है, प्रश्नावली दस पॉइंट पाँच के हम लोग इसके जितने भी क्वेश्चन है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए आइए हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर एक पर। क्वेश्चन नंबर एक पर, तो क्वेश्चन नंबर एक है, पढ़िए कि केंद्र ओ वाले एक वृत्त पर तीन बिंदु है। केंद्र ओ वाले एक वृत्त है जिन पर तीन बिंदु है, ए बी और सी। इस प्रकार है कि कोण बी ओ सी यानी कोण ओ जो है, कोण बी ओ सी लिखा है तो यानी बीच वाला लिया जाता है, तो कोण ओ बराबर तीस डिग्री तथा कोण ए ओ बी यानी कोण ए ओ बी बराबर साठ डिग्री है। इसमें भी कोण ओ है लेकिन वो अलग आ जाएगा, हम लोग आगे देख लेंगे। कोण ए ओ बी बराबर साठ डिग्री है। तो यदि चाप ए बी सी के अतिरिक्त वृत्त पर डी एक बिंदु है, एक ए बी सी के बाद एक अतिरिक्त बिंदु डी है, तो त्रिभुज यानी कोण ए डी सी ज्ञात कीजिए, यानी कोण डी जो है उसको हम लोग को ज्ञात करना है। क्लियर है? क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन समझ में आया तो अब क्वेश्चन के अनुसार हम लोग क्या करें, एक फिगर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। चलिए एक फिगर बनाते हैं। एक वृत्त है, ये एक वृत्त है ए बी सी। चलिए मान लेते हैं कि ये वृत्त का केंद्र हो गया सी। इस प्रकार है कि चलिए ये है, मान लीजिए कि ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी, ठीक है। इस प्रकार है ये तीनों, इस प्रकार है कि कोण B O C, B O C केंद्र ओ मान लीजिए, बी ओ सी, कोण बी ओ सी तीस डिग्री, बी ओ सी ये कितना डिग्री है, तीस डिग्री का कोण है। समझ में आ गया? समझ में आ गया, बी ओ सी तीस डिग्री। उसके बाद ए ओ बी, ए ओ बी ये कोण, ये कोण कितना है, साठ डिग्री है। ये कोण कितना है, साठ डिग्री है। अब समझिए यहां तक तो हम लोग काम कर दिए। अब बोल रहे हैं कि यदि चाप एबीसी के अतिरिक्त वृत्त पर डी एक बिंदु है, तो वृत्त पर कोई डी एक बिंदु है तो अतिरिक्त चाप ले लीजिए, इसको मिला दीजिए और इसको मिला दीजिए। चलिए ये है डी, तो डी है तो ये कोण हम लोग से डी पूछ रहा है निकालने के लिए। समझ में आ गया क्वेश्चन और फिगर समझ में आया। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं कि इसको हम लोग निकालते हैं। तो आइए सॉल्व करते हैं कि कोण ए ओ सी बराबर, देख लीजिए यहाँ पर हम आप लोग को दिखा रहे हैं कि जब ये देखिए फिगर ध्यान से, जब ये टोटल टोटल ये देखिए ये कोण साठ डिग्री है और ये कोण तीस डिग्री है, ये टोटल कोण कितना हो जाएगा? टोटल कोण कितना हो जाएगा? तो ये तीस है और ये साठ है, तो टोटल कितना हो जाएगा? साठ डिग्री हो जाएगा। यानी कोण ए ओ, कोण ए ओ सी, ए ओ सी बराबर साठ डिग्री हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? ए ओ सी बराबर नब्बे डिग्री हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? ए ओ सी को यानी हम लोग लिख सकते हैं कि कोण ए ओ बी, कोण ए ओ बी ये कोण प्लस कोण बी ओ सी, कोण बी ओ सी ये कोण लिख सकते हैं बराबर यानी कोण ए ओ सी, कोण कोण ए ओ सी। समझ में आया कि नहीं? ए ओ सी, यहाँ पर ए ओ सी समझ में आया कि नहीं? यह बात, ये बातें समझ में आई कि नहीं? ये बात समझ में आया कि नहीं? समझ में आ गया। तो ये है साठ, ए ओ बी कितना है? साठ है और प्लस बी ओ सी कितना है? तीस है। तो ये कोण ए ओ सी, तो कोण ए ओ सी बराबर कितना हो जाएगा? कोण ए ओ सी बराबर हो जाएगा नब्बे डिग्री। समझ में आया ना? तो उसी तरह से यहाँ पर भी सॉल्व किया गया है, कोण ए ओ बराबर नब्बे डिग्री। यहाँ तक समझ में आ गया। ए ओ सी, ए ओ सी, ए ओ सी बराबर लिख सकते हैं कोण ए डी सी, कोण ए डी सी, कोण ए डी सी ये लिख सकते हैं। ये दोगुना है इसके। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं कि जब ये हम लोग को पता हो गया कि कोण, कोण ए ओ सी बराबर कोण, कोण ए ओ सी बराबर टू कोण ए डी सी, ये जब लिख दिए तो ये हम लोग लिख सकते हैं कोण ए डी सी बराबर ये हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए कि कोण ए ओ सी बराबर टू कोण ए डी सी, टू कोण ए डी सी, ठीक है। तो जब ये हम कोण ए डी सी निकालेंगे तो ये ए डी सी, तो ये क्या हो जाएगा, ये इधर गुना में है तो इधर आकर भागा में हो जाएगा, तो यानी वन बटा में दो कोण ए ओ सी। समझ में आया? समझ में आ गया। तो उसी तरह से यहाँ पर किया गया है। तो कोण ए ओ सी बराबर नब्बे डिग्री निकाले थे हम लोग, तो यहाँ पर नब्बे डिग्री तो कटा दीजिए तो ये कितना हो जाएगा पैंतालीस डिग्री, तो यानी कोण ए डी सी बराबर पैंतालीस डिग्री आंसर। समझ में आ गया, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आगे आते हैं। चलिए दूसरे नंबर क्वेश्चन पे। दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि किसी वृत्त की एक जीवा वृत्त की त्रिज्या के बराबर है। क्या बोल रहा है क्वेश्चन, ध्यान दीजिए कि किसी वृत्त की एक जीवा है, एक जीवा है जो क्या है, त्रिज्या के बराबर है। देख लीजिए ये एक वृत्त है, ये मान लीजिए कि ये तो होता है त्रिज्या होता है, तो इसका जो एक जीवा है वो क्या है कि त्रिज्या के बराबर है। तो मान लीजिए कोई भी जीवा यही ले लीजिए, चलिए ये हम ले लेते हैं ये जीवा।
ये क्या है, ये आपस में बराबर है। एक हम बता रहे हैं अभी फिगर में हम बता रहे हैं, ठीक है ना। तो जीवा द्वारा लघु चाप के किसी बिंदु पर आंतरित कोण, जीवा द्वारा लघु चाप पर बिंदु पर आंतरित कोण ज्ञात कीजिए तथा दीर्घ चाप के किसी बिंदु पर आंतरित कोण ज्ञात कीजिए। आंतरित कोण ज्ञात करना है। यहाँ पर देख लीजिए कि ये वृत्त है, ये वृत्त के केंद्र को मान लिए ओ है, तो ये है त्रिज्या, ये है त्रिज्या, ये भी त्रिज्या हो जाएगा। ये कोई बराबर है तो मान लीजिए कि ये जो है इसका जीवा है तो ये त्रिज्या के बराबर है, एक माना गया है, जैसा कि त्रिभुज में हम लोग को क्वेश्चन में भी, क्वेश्चन में भी बोला था कि जो जीवा है वो त्रिज्या के बराबर होगा। समझ में आया? तो वृत्त में ओपी बराबर ओ क्यू हो जाएगा, ओ पी बराबर ओ क्यू हो जाएगा। ये तो दोनों त्रिज्या हैं, ये तो बराबर होंगे ही, ये दोनों त्रिज्या हैं तो ये तो दोनों बराबर होंगे ही। कोण पी एस क्यू और कोण पी आर क्यू है, कोण पी एस क्यू और कोण पी आर क्यू, तो अब निकालते हैं कोण पी एस क्यू में, कोण पी एस क्यू में पी एस क्यू नहीं ओ होगा, यहाँ पर पी एस ओ हो जाएगा, पी एस ओ हो जाएगा, यहाँ पर क्यू नहीं होगा, पी एस ओ हो जाएगा। तो पी ए ओ में तो ओ पी और पी ओ दिया है, ओ पी और पी ओ ये क्या है कि दिया है, एक minute sorry, P S Q, P S Q ये त्रिभुज में, सॉरी सही दिया था, ये त्रिभुज में पी एस क्यू में देख लीजिए कि ओ पी बराबर पी क्यू दिया है, ओ पी, ओ पी बराबर पी क्यू ये तो दिया ही है, ध्यान दीजिएगा, सॉरी उस समय मिस्टेक हो चुका था। तो ओ पी बराबर पी क्यू दोनों त्रिज्या है तो दोनों क्या हो जाएंगे, आपस में बराबर हो जाएंगे, या दिया भी है, त्रिज्याएं हैं, ठीक है। और ओ पी बराबर ओ क्यू ये क्या है, त्रिज्याएं हैं, ये भी त्रिज्या है। तो ओ पी बराबर ओ क्यू बराबर पी क्यू, ओ पी बराबर ओ क्यू बराबर पी क्यू, ये तीनों से जब समीकरण निकालेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए कि जब ओ पी बराबर पी क्यू है, ओ पी बराबर पी क्यू है और फिर ओ पी बराबर ओ क्यू है, तो ये हम लिख सकते हैं पी क्यू बराबर ओ क्यू, तो ये ओ पी, ओ पी बराबर ये दोनों हो जाएगा, आपस में तीनों बराबर हो जाएंगे। क्लियर है, समझ में आ गया? तो वही चीज यहां पर दिया गया है, समझ में आ गया। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं इसके आगे कि अब आते हैं पी ओ क्यू में। पी ओ क्यू एक समबाहु त्रिभुज है। पी ओ क्यू जब निकालिएगा त्रिभुज में उस फिगर में तो समबाहु त्रिभुज है, तो 60 डिग्री हो जाएगा, कोण पी ओ क्यू बराबर 60 डिग्री हो जाएगा, तो कोण पी ओ क्यू बराबर टू कोण पी एस हो जाएगा, तो पी एस क्यू बराबर वन बाई टू कोण पी ओ क्यू यहाँ पर बराबर दर्शाए हैं, तो 60 बटा में दो हो जाएगा, ये 60 डिग्री आ जाएगा ना, और बटा में दो तो ये कटा जाएगी, ये 30 डिग्री, तो कोण पी एस क्यू बराबर कितना डिग्री आ गया, 30 डिग्री। तो पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है, इसलिए कोण पी कोण पी आर क्यू प्लस कोण पी एस क्यू बराबर 180 डिग्री, ठीक है। तो ये पी आर क्यू तो ठीक है, पी एस क्यू हम लोग 30 डिग्री निकाल दिए तो 180 डिग्री, तो पी आर क्यू निकाल दीजिएगा 180 माइनस तीस, डेढ़ सौ डिग्री। ये तो सॉल्व करने वाला है, जो बात समझने वाली थी ऊपर समझने वाली थी, यहाँ पर हम लोग सॉल्व कर लेंगे। समझ में आ गया? चलिए तीन नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, क्वेश्चन नंबर तीन है कि कोण पी क्यू आर, कोण पी क्यू आर बराबर 100 डिग्री दिया है। कोण पी क्यू आर ये देख लीजिए कि एक वृत्त में कोण P Q R, P P Q R ये है, तो ये क्यू जो बराबर दिया गया है ये कितना है, 100 डिग्री है। जहां पी क्यू तथा आर केंद्र ओ वाले एक वृत्त पर स्थित बिंदु है, ठीक है। पी क्यू आर ये वृत्त पर एक स्थित बिंदु है और वो केंद्र है, वो क्या है, केंद्र है। तो हम लोग को ज्ञात करना है कोण ओ पी आर, कोण ओ पी आर यानी ये कोण हम लोग को ज्ञात करना है। समझ में आया? फिगर के अनुसार हम लोग बनाए, क्वेश्चन के अनुसार फिगर बना लिए। फिगर बनाने के बाद हम लोग को क्या ज्ञात करना है ये भी हम लोग पता कर लिए। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं आगे, आगे हम लोग इसको सॉल्व करने में कैसे सॉल्व करते हैं, आइए देखिए कि यहाँ पर एक हम लोग एक अपने से रचना कर लिए, ठीक है ना, अपने से एक रचना करके चाप काट लिए हैं। तो देख लीजिए कि पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है, P Q R S, P Q R S एक चक्रीय चतुर्भुज है, दिखाई दे रहा है। तो पी कोण पी एस आर प्लस कोण क्यू यानी कोण एस और कोण R, P S R, P S R ये कोण प्लस पी क्यू आर ये कोण बराबर कितना डिग्री होना चाहिए, 180 डिग्री। तो ये कोण तो दिया हुआ है 100 डिग्री, तो यहाँ पर 100 डिग्री लिख दीजिए, तो इसका मान निकाल दीजिए, तो 180 में से 100 गया तो 80 डिग्री, यानी इसका भी मान कितना आ गया, 80 डिग्री आ गया। क्लियर है? यहां तक समझ में आ गया? यहां तक समझ में आया, आया कि नहीं? इसका मान 80 डिग्री आ गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि जब कोण एस बराबर हम लोग निकाल लिए 80 डिग्री, तो अब हम लोग लिख सकते हैं कि कोण पी ओ आर बराबर, कोण पी ओ आर बराबर टू कोण पी एस आर। तो यहाँ पर पी एस आर बराबर 80 डिग्री निकल गया है, यानी एस 80 डिग्री, तो दो गुने एक सौ अस्सी तो बराबर में आ जाएगा 160 डिग्री, यानी कोण पी ओ आर बराबर 160 डिग्री है। तो त्रिभुज ओ पी आर में अब आते हैं, त्रिभुज ओ पी आर निकाल लेते हैं। यहाँ पर आइए फिगर के साथ हम दिखाते हैं O P R, O P R ये त्रिभुज, ये त्रिभुज पर अब आते हैं। तो इस त्रिभुज में आइए हम लोग देखते हैं ओ पी बराबर ओ पी, ओ पी बराबर ओ आर हो जाएगा, देख लीजिए ओ पी बराबर ओ आर हो जाएगा। ये दोनों त्रिज्या हैं, ये केंद्र है ना, तो केंद्र से वृत्त के परिधि की दूरी कितने हो, दोनों त्रिज्या होती है, तो आपस में बराबर हो जाएंगे, ये बराबर हो जाएंगे, त्रिज्याएं हैं। चलिए तो दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, दोनों त्रिज्या है, त्रिज्या ओ पी बराबर ओ आर, तो कोण ओ पी आर बराबर कोण ओ आर पी ये भी बराबर हो जाएंगे।
तो अब आते हैं त्रिभुज ओ पी आर में। तो कोण ओ आर पी यानी कोण आर और कोण पी और कोण ओ बराबर 180 डिग्री, त्रिभुज के तीनों कोणों का मान 180 डिग्री होता है। तो इसका मान दिया हुआ है 160, ये हो जाएगा टू कोण ओ पी आर, तो 160 माइनस एक सौ, एक सौ साठ और प्लस इतना बराबर एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी। तब इसका मान निकाल लीजिए, तो ये 180 में से 60 गया 20 और कोण ओ पी आर बराबर हो जाएगा बीस बटा में दो, तो कटा दीजिए तो 10 हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आया? सॉल्व तो आप लोग भी इसको solution कर सकते हैं। मेन जहां पर समझने वाली बात थी वो समझ में आ रहा है कि नहीं बताइएगा कमेंट करके जरूर। चलिए चार नंबर क्वेश्चन है कि कोण एबीसी यानी कोण बी बराबर उनहत्तर डिग्री और कोण सी बराबर इकतीस डिग्री हो तो कोण बी डी सी ज्ञात करें, यानी कोण डी ज्ञात करना है। तो आइए हम लोग फिगर पहले बनाते हैं, फिगर बनाएंगे तब हम लोग को समझ में आएगा क्या ज्ञात करना है और क्या निकालना है। देखिए फिगर बनाए, ये वृत्त है, ए बी सी डी हम लोग निकाल लिए, एक ए बी सी ये त्रिभुज है और एक डी बी सी त्रिभुज है। समझ में आ रहा है? चलिए ये तो बोल रहा था कि उनहत्तर डिग्री है और ये है इकतीस डिग्री है। समझ में आ गया? देखिए त्रिभुज एबीसी में, त्रिभुज एबीसी लीजिए, त्रिभुज एबीसी सॉल्व कीजिए तो त्रिभुज एबीसी में कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 डिग्री, तो कोण बी उनहत्तर दिया है और कोण सी दिया है इकहत्तर, तो कोण ए निकाल लीजिए। ये क्या हो जाएगा, कोण ए बराबर ए प्लस उनहत्तर प्लस इकतीस बराबर 180। समझ में आ रहा है? तो कोण ए बराबर हो जाएगा, कोण बी और कोण सी जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा सौ, तो सौ बराबर में 180, यहाँ पर प्लस, तो कोण ए बराबर 180 माइनस सौ, तो घटा दीजिएगा तो 80 डिग्री आ जाएगा, यानी कोण ए बराबर 80 डिग्री। ये कितना आ गया, 80 डिग्री आ गया। समझ में आया, कोण ए बराबर 80 डिग्री आ गया। यहां तक क्लियर है? तो अब चलिए अब आगे आते हैं। ये आ गया 80 डिग्री, तो कोण बी डी सी बराबर कोण ए, बी डी सी बराबर कोण ए, बी डी सी, ये कोण और ये कोण आपस में बराबर हो जाएंगे, तो ये 80 डिग्री है तो ये भी कितना डिग्री हो जाएगा, 80 डिग्री हो जाएगा। समझ में आ गया, क्लियर है, समझ में आया, 80 डिग्री हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पांच पर। यहां तक समझ में आया कि नहीं आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए समझ में आ रहा है ना? चलिए आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांच नंबर। पांच नंबर क्वेश्चन है कि एक वृत्त पर A B C D, A B C और डी चार बिंदु है। ए सी और बी डी एक बिंदु ई पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि कोण बी ई सी बराबर 130 डिग्री तथा कोण ई सी डी बराबर 20 डिग्री है, तो बराबर में कोण बी ए सी हम लोग को ज्ञात करना है, यानी कोण ए हम लोग को ज्ञात करना है। ठीक है, फिगर से समझते हैं कि देखिए एक वृत्त है A B C D, A B C D चार इन पर बिंदु है, ए सी और बी डी एक बिंदु पर है, एक बिंदु ई पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करती है कि कोण बी ई सी बराबर 130 डिग्री होती है। ठीक है ना, ए सी जो है ये बी डी पर, ए सी ये इस प्रकार प्रतिच्छेद करती है, ये कितना हो रहा है 130 डिग्री हो रहा है, तथा कोण ई सी डी, कोण ई सी डी, ई सी डी बराबर 20 डिग्री, ई सी डी यानी ये हो जाएगा 20 डिग्री। समझ में आ गया। और हम लोग को निकालना क्या है, B A C, B A C ये कोण हम लोग को ज्ञात करना है। समझ में आ गया क्या निकालना है, फिगर कैसे बन गया। चलिए अब आते हैं सॉल्व करते हैं इसके, इसको सॉल्व करते हैं कि देख लीजिए कि कोण डी यानी कोण ई और कोण ई जोड़िएगा तो 180 डिग्री, ये तो चक्रीय चतुर्भुज हो जा रहा है ना। चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिए कि कोण E D E C, D E C ये कोण, ये कोण जब ये लंब समद्विभाजित, ये देखिए कि जब ये कोण और ये कोण जोड़िएगा तो दोनों 180 डिग्री होना चाहिए। सब भूल जाइए, ये किसी रेखा पर कोई भी प्रतिच्छेद करती है एक रेखा, तो इन दोनों कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री होता है। तो 180 डिग्री, तो कोण ए निकल जाएगा, दोनों को जोड़ने पर 180 डिग्री, तो इसका मान दिया हुआ है 130 डिग्री, यानी ये मान दिया हुआ है 30 डिग्री, तो इसका मान निकाल लीजिए तो 130 में से 180, 180 में से 130 गया तो 50 डिग्री, 50 डिग्री हो गया। तो अब कोण बी ए सी बराबर कोण C E D, B A C बराबर कोण C E D, C E D कोण सी ई डी, ये कोण बराबर हो जाएंगे, ये कोण और ये कोण आपस में बराबर हो जाएंगे, क्योंकि एक ही वृत्त खंड में बने कोण बराबर होते हैं। जब दोनों एक ही वृत्त खंड के कोण में जब बने होते हैं दो कोण, तो ये आपस में बराबर होते हैं। ये कोण और ये कोण के बराबर हो जाएंगे तो ये 130 है, तो ये भी निकल जाएगा 130 डिग्री। क्लियर है, समझ में आ गया। डीईसी, सॉरी डीईसी ना, डीईसी, डीईसी ये 50 आ गया है, तो ये भी हो जाएगा 50 डिग्री। समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये भी हो जाएगा 50 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है 6 नंबर। 6 नंबर क्वेश्चन है कि एबीसीडी एक चक्रीय चतुर्भुज है, एबीसीडी एक चक्रीय चतुर्भुज है जिसमें विकर्ण एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है। विकर्ण जिसका एक चक्रीय चतुर्भुज है जिसका विकर्ण एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, एक बिंदु ई पर, एक बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करती है।
ठीक है, तो यदि कोण डी कोण डी बी सी बराबर सत्तर डिग्री और कोण बी ए सी बराबर तीस डिग्री हो तो कोण बी सी डी ज्ञात कीजिए। तो पुनः यदि ए बी बराबर बी सी हो तो कोण सी डी ई सी डी ज्ञात कीजिए। मतलब कि ये दिया है ए बी बराबर जब बी सी हो जाएगा तो वो कोण भी हम लोग को ज्ञात करना है। तो आइए हम लोग ज्ञात करते हैं। पहले क्या करेंगे, पहले फिगर बनाते हैं। तो एक चक्रीय चतुर्भुज बना लिए ए बी सी डी का। उसके बाद है कि जिसके विकर्ण एक बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करती है, ये एक चक्रीय चतुर्भुज है, इनका विकर्ण है ये, ये यहाँ पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो चलिए एम ई मान लेते हैं कोई भी, ठीक है ना। चलिए एक बिंदु कुछ भी हम लोग ई बी सी डी कुछ भी ले सकते हैं। तो कोण डी बी सी, कोण D B C, D B C ये कोण सत्तर डिग्री है और B A C, B A C ये हो गया तीस डिग्री हो, तो कोण बी सी डी निकालिए, कोण B C D, B C D ये कोण हम लोग को, ये टोटल कोण हम लोग को ज्ञात करना है, ठीक है। और उसके बाद पुनः जब ए बी बराबर ये बी सी है तो कोण ई सी डी निकालिए, ई ई सी डी ये कोण, पुनः ये कोण निकालना है। समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब चलिए आइए हम लोग सीधे करते हैं, क्या निकालना है हम लोग को समझ में आ गया ना। तो चलिए अब निकालते हैं हम लोग। अब क्या करते हैं कि कोण डी और कोण ए बराबर हो जाएंगे। ध्यान दीजिए कि कोण बी डी सी, कोण B D C, B D C ये कोण बराबर हो जाएंगे B A C, B A C इस कोण के बराबर हो जाएंगे। ये कहीं वृत्त खंड में बने कोण बराबर होते हैं, क्लियर है। तो कोण बी डी सी बराबर तीस डिग्री समीकरण वन में दिया हुआ है, तीस डिग्री ये तो है ही। चलिए बी डी सी हो जाएगा तीस डिग्री, ये जब तीस डिग्री है तो ये भी तीस डिग्री हो जाएगा ये कोण। चलिए समझ में आ गया। चलिए अब आते हैं कि त्रिभुज बी डी सी में, त्रिभुज बी डी सी में जब आएंगे तो ये हो जाएगा कोण सी, कोण डी और कोण बी बराबर 180 डिग्री, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री। तो इसका मान दिया हुआ है तीस और इसका मान दिया हुआ है सत्तर, तो इसका मान निकाल लीजिए तो दोनों जुड़ जाएगा तो सौ, एक सौ, एक सौ अस्सी में से सौ गया तो अस्सी डिग्री आ जाएगा। तो कोण बी सी डी बराबर अस्सी डिग्री। अब देखिए कि यदि ए बी बराबर बी सी दिया हुआ है, ये तो निकाल लिए कोण बी सी डी बराबर एक अस्सी डिग्री, क्लियर समझ में आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए बी बराबर बी सी दिया हुआ है तो हम लोग को आगे एक कोण निकालना है, तो चलिए हम लोग उसको भी निकाल लेते हैं। तो आगे है कि कोण बी सी ए बराबर कोण बी ए सी ये बराबर हो जाएगा, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं, बराबर भुजा के सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं, सामने वाली कोण आपस में बराबर होते हैं। तो कोण बी ए सी बराबर तीस डिग्री, तो यहाँ ये दोनों जुट जाएंगे बराबर में कोण बी सी डी, तो इसका मान है तीस डिग्री, तो ये निकाल लीजिए तो कोण ई सी डी बराबर हो जाएगा पचास डिग्री। क्लियर समझ में आ गया।
समझ में आ गया तो लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए सात नंबर क्वेश्चन पर आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सात है कि यदि एक चक्रीय चतुर्भुज, एक चक्रीय चतुर्भुज के विकर्ण उसके शीर्षों से जाने वाले वृत्त के व्यास हो तो सिद्ध कीजिए, सिद्ध कीजिए, ये दोनों एक पास हो जाना चाहिए कि वह एक आयत है। सिद्ध कीजिए कि वह एक आयत है। ये पी क्यू आर एस हमको सिद्ध कर देना है, यह एक आयत है। ठीक है, तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। आइए सॉल्व कर लेते हैं। तो पी एस वृत्त, यहां पर देखिए कि पी एस वृत्त का व्यास है, पी एस जो है ये वृत्त का व्यास है, पी एस वृत्त का व्यास है। वृत्त का व्यास क्या होता है? तो वृत्त का व्यास होता है कि वृत्त के केंद्र से होकर, देखिए वृत्त के एक बिंदु से, मतलब एक छोर से जो रेखा होकर वृत्त के केंद्र से होती हुई गुजरती है दूसरी रेखा पर, यानी एक परिधि, वृत्त के परिधि से एक किनारे से वृत्त के केंद्र से होती हुई जो रेखा जाती है वो व्यास कहलाती है। व्यास जो है वृत्त की सबसे बड़ी रेखा होती है, बड़ी जीवा होती है, जीवा भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। वृत्त के अंदर जो जीवा होती है व्यास है वो सबसे बड़ी होती है। क्लियर है? तो चलिए पीएस वृत्त का व्यास है, पीएस जो है वृत्त का व्यास है, तो अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है। अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, तो अर्धवृत्त में बना कोण ये क्या होगा, समकोण हो जाएगा। ये यदि अर्धवृत्त होता तो ये क्या होता, समकोण होता। ठीक है, तो अब यहां पर देखिए कि समकोण होता है ये तो हमको पता ही है कि अर्धवृत्त में कोई भी व्यास बनेगा, यानी ये जो होगा ये क्या हो जाएगा, ये 90 डिग्री, ये टोटल जब हो रहा है तो 180 बना रहा है, ये नहीं रहेगा तो ये 98 डिग्री ना बनाएगा। अब बताइए कि ये कितना डिग्री का कोण बना रहा है, तो ये 98 डिग्री ना है। क्लियर है? चलिए समकोण होता है तो कोण पी आर एस यानी कोण आर बराबर 90 डिग्री और कोण P Q S, P Q S ये भी 90 डिग्री है। समझ में आ रहा है? समीकरण एक। और ओ आर वृत्त का व्यास है, चलिए ओ आर ये वृत्त का व्यास है तो तब तथा अर्धवृत्त में बना कोण समकोण होता है, तो उसी तरह से ये भी 90 डिग्री हो जाएगा, ये भी 90 डिग्री हो जाएगा, सेम। अब समीकरण एक और समीकरण दो से समझ में आ गया, समीकरण एक समीकरण दो कैसे निकाल लिए। तो चलिए अब समीकरण एक और समीकरण दो से क्या हो जाएंगे कि तीनों बराबर हो जाएंगे, कोण आर, कोण क्यू और कोण पी और कोण आर, ये तीनों आपस में बराबर, चारों आपस में बराबर हो जाएंगे 90 डिग्री। चारों भुजा जब 90 डिग्री हो रहा है तो 90 90 90 यानी चारों एंगल 90 डिग्री हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये यह एक आयत है, त्रिभुज पी क्यू आर एस यह एक आयत है। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट आठ नंबर क्वेश्चन पे। आठ नंबर क्वेश्चन है, यदि एक समलंब की असमांतर, यदि एक समलंब की असमांतर भुजाएं बराबर हो तो सिद्ध कीजिए कि वह चक्रीय है, वह चक्रीय चतुर्भुज है या चक्रीय है। चलिए आइए हम लोग सिद्ध करते हैं। ये देखिए कि एक समलंब है, P Q R S, P Q R S में देख लीजिए कि यहाँ पर दर्शाया गया है पी क्यू बराबर पी एस बराबर क्यू आर, ये दोनों आपस में बराबर है। यहाँ पर हम लोग ये क्या किए, अपने से लंब डाल दिए, ठीक है। तो समलंब पी क्यू आर एस में पी क्यू लंब एस आर, पी क्यू जो है ये लंब डाल दिए हैं एस आर पे, पी टी पी क्यू नहीं होगा पी टी होगा, पी टी जो लंब है एस आर पे हम लोग डाल दिए, तथा पी एस बराबर क्यू आर हो जाएगा। पी एस जो है बराबर है P P S Q R, ये तो बराबर है ही, अतः पी एस समानांतर क्यू टू है, पी एस समानांतर क्यू टी, पी एस समानांतर क्यू टी, ये समानांतर हो जाएगा, ये खींचे हैं, ये समानांतर इसके हम लोग खींचे हैं। क्लियर समझ में आ रहा है ना। चलिए इसके आगे हम बढ़ते हैं कि चतुर्भुज पी क्यू टी वी एस में पी एस पी क्यू समानांतर एस टी, पी क्यू समानांतर एस टी, पी क्यू समानांतर एस टी और पी एस समानांतर क्यू टी, पी एस समानांतर क्यू टी। तो उसी तरह से पी क्यू टी एस एक सम, समांतर चतुर्भुज है, पी क्यू टी एस एक समांतर चतुर्भुज हो गया, तो पी एस बराबर क्यू टी हो रहा है, तो पी एस बराबर क्यू आर, तो क्यू टी बराबर क्यू आर हो जाएगा। क्लियर है, क्यू टी बराबर क्यू आर हो जाए, क्यू आर हो जाएगा, तो की त्रिभुज टी क्यू आर में क्यू टी बराबर क्यू आर हो जाएगा, तो कोण आर बराबर कोण टू और कोण पी बराबर कोण वन। यहाँ पर देख लीजिए कोण आर मान लिया गया है कोण टू और कोण पी मान लिया है, ये मान लिया गया वन और ये दोनों, तो ये दोनों जब लंब है तो दोनों का जोड़ कितना डिग्री होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। उसी तरह से यहाँ पर भी दोनों को योग 180 डिग्री होना चाहिए। जोड़ेंगे तो समीकरण एक और दो से तो कोण पी प्लस कोण आर बराबर 180 डिग्री। समझ में आ गया, क्लियर है, समझ में आ गया। तो चलिए आइए इसी के साथ हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पे। क्वेश्चन नंबर नौ है, दो वृत्त दो बिंदुओं P और C, P और C पर प्रतिच्छेद करते हैं, तो B से जाने वाली दो रेखाखंड ए बी सी डी और पी बी क्यू वृत्तों को ए डी और पी क्यू पर क्रमशः प्रतिच्छेद करते हुए खींचे गए हैं। तो सिद्ध कीजिए कि कोण ए सी पी बराबर कोण क्यू सी डी, ये हम लोग को बराबर है, ये हम लोग को सिद्ध करना है। तो आइए हम लोग इसको सिद्ध करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ को हम लोग सिद्ध करते हैं। चलिए पहले क्या करेंगे, पहले फिगर ड्रॉ करेंगे, फिगर बनाएंगे, उसके बाद हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए चलिए तो देखिए फिगर है P A B C D, ठीक है। तो चलिए हम लोग फिगर में सॉल्व करते हैं। देखिए कि त्रिभुज कोण ए सी पी बराबर कोण ए सी पी बराबर कोण ए पी बी हो जाएगा, एक ही वृत्तखंड में बने कोण बराबर हो जाएंगे। कोण ए बी पी बराबर कोण क्यू बी डी हो जाएगा, शीर्षाभिमुख कोण से ये दोनों बराबर कोण तीनों बराबर हो जाएंगे। तो जब ये तीन वो कोण आपस में बराबर हो रहे हैं, देखिए यहाँ पर आप अपने से भी इसको सॉल्व कर लेंगे, बहुत छोटा क्वेश्चन है। ए सी पी बराबर कोण ए बी पी, ये बराबर है, ठीक है। अब देखिए कि कोण A B P, A B P बराबर हो रहा है किसके, कोण क्यू बी डी के, कोण क्यू बी डी के। तो अब हम लिख सकते हैं कि कोण क्यू बी डी बराबर हो जाएगा कोण ए सी पी, ये तो हम लिख सकते हैं समीकरण वन और समीकरण दो से। अब तीसरा समीकरण है कि कोण क्यू बी डी बराबर हो जाएगा कोण क्यू सी डी। तो अब ये ये दोनों समीकरण से हम लोग लिख सकते हैं ये बराबर हो जा रहा है, तो कोण ए सी डी बराबर हो जाएगा कोण क्यू सी डी, कोण क्यू सी डी। तो वहीं ए सी पी बराबर कोण क्यू सी डी यहाँ पर लिख दिया गया है। क्लियर समझ में आ रहा है ना, समझ में आ गया। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं दस नंबर क्वेश्चन पे। दस नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को व्यास मानकर, यदि किसी त्रिभुज के दो भुजा को व्यास मानकर वृत्त खींचे जाएं, वृत्त खींचे जाएं तो सिद्ध कीजिए कि इन वृत्तों का प्रतिच्छेद बिंदु तीसरी भुजा पर स्थित होगा। जो प्रतिच्छेद बिंदु होगा ये क्या होगा, तीसरी भुजा पर स्थित होगा। ये हम लोग को सिद्ध करना है। तो चलिए आइए हम लोग सिद्ध करते हैं इसको। पहले फिगर बना लेते हैं कि दो, देखिए ये वृत्त के व्यास से हम लोग बना लिए दो त्रिभुज, ये दोनों आपस में ये क्या कर रहे हैं, यहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। क्लियर है। देखिए त्रिभुज की भुजाओं PQ और PR को व्यास मानकर त्रिभुज बनाएं। वृत्त एक दूसरे को एस पर काटती है। PQ वृत्त का व्यास है तथा कोण PSQ अर्धवृत्त में बना कोण है। जो हम लोग वृत्त में किए, जो वृत्त में लिखे किए हैं उसको हम लोग क्या करेंगे, लिख देंगे। उसके बाद अर्धवृत्त में बना कोण उसको हम लोग बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे कि कोण एस बराबर 90 डिग्री और कोण पी एस आर बराबर 90 डिग्री, समीकरण two P S Q 90 degree तो कोण पी एस आर बराबर भी 90 डिग्री। तो पी एस क्यू और पी एस आर दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। दोनों कोणों को जोड़ेंगे तो 180 डिग्री हो रहा है। तो पी एस क्यू और कोण पी एस आर रेखा युग्म बनाते हैं। जब 180 आ रहा है तो ये दोनों रेखा युग्म बनाते हैं, अतः क्यू एस आर एक सरल रेखा है। सिद्ध हो गया, प्रूव्ड हो गया। क्लियर है, बहुत आसान है, आप लोग अपने से भी इसको कर सकते थे। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि उभयनिष्ठ कर्ण एसी, उभयनिष्ठ कर्ण एसी, तो उभयनिष्ठ क्या होता है, दोनों में होना चाहिए, कॉमन होना चाहिए। दो समकोण त्रिभुज एबीसी है, दो समकोण त्रिभुज एबीसीडी है, एबीसी है, तो सीधी कीजिए कि कोण ए सी डी बराबर कोण बी सी बी डी। देखिए कि ये क्या बोल रहा है कि ए सी उभयनिष्ठ है, तो ए सी दोनों में होना चाहिए। तो दो त्रिभुज हम लोग बना लिए, एक ए बी सी बना लिए और क्या बना लिए ए सी डी, इसको दोनों में होना चाहिए, उभयनिष्ठ पहले ही बता दिया है। तो हम लोग को क्या सिद्ध करना है, कोण C A D, C A D ये कोण बराबर कोण C B D, C बी डी ये कोण ये कोण और ये कोण आपस में बराबर है, ये हम लोग को सिद्ध करके दिखाना है। तो आइए देखिए, पहले जो किए हैं वो देख लीजिए। ए बी सी और ए डी सी उभयनिष्ठ कर्ण ए सी पर दो समकोण त्रिभुज है, दोनों समकोण त्रिभुज है, यानी ये 90 डिग्री और ये 90 डिग्री, दोनों समकोण त्रिभुज है। क्लियर है? तो दर्शाइए कि इतना हम लोग लिख दिए कि दर्शाना ये है। तो अब देखिए, अब आते हैं कि त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज एडीसी एक ही आधार बीसी पर स्थित है तथा कोण कोण बी ए सी बराबर कोण बी डी सी है। तो अतः बिंदु ए बी सी और डी एक ही वृत्त पर स्थित है, तो एक वृत्त खंड में बने कोण बराबर होते हैं, तो इसलिए ये बराबर हो जाएँगे। एक ही वृत्त खंड में बने कोण, दोनों कोण आपस में बराबर हो जाएँगे। ये हम लोग पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, दोनों कोण आपस में बराबर हो जाएगा, क्योंकि एक ही वृत्त खंड में बन रहा है। तो चलिए अब तो क्लियर है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं कि सिद्ध कीजिए कि चक्रीय समांतर चतुर्भुज आयत होता है। सिद्ध करना है कि चक्रीय समांतर चतुर्भुज आयत होता है। चलिए तो आते हैं क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन हम लोग के सामने है, देख लीजिए कि फिगर हम लोग बना चुके हैं। ये वृत्त है और इसमें चक्रीय चतुर्भुज पी क्यू आर एस है। तो पी क्यू आर एस एक चक्रीय समांतर चतुर्भुज है, हम लोग अपना लिख देते हैं। दर्शाइए कि पी क्यू आर एस एक आयत है, हम लोग को ये सिद्ध करना है। जो चीज हम लोग को सिद्ध करना रहता है वो लिख दिए, और जो हम लोग को फिगर में किए हैं वो फिगर वाला लिख देंगे। अब हम लोग को क्या करना है कि चक्रीय चतुर्भुज पी क्यू आर एस में आइए, तो कोण पी प्लस कोण आर बराबर 180 डिग्री। जब ये 90 डिग्री और ये 90 डिग्री हो जाएगा तो कोण पी प्लस कोण आर बराबर 90 डिग्री 180 डिग्री हो जाएगा। 90 90, ये 90 है और ये 90 है तो 180 समीकरण एक, तो कोण पी बराबर कोण आर समीकरण दो, तो समीकरण एक और समीकरण दो से तो कोण पी प्लस कोण पी हम लोग लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम समीकरण दो में कोण पी बराबर कोण आर किए थे, तो ये टू कोण पी बराबर हो जाएगा 180 डिग्री, तो कोण पी बराबर 180 बटा में नब्बे, तो ये कटा दीजिए दो नब्बे डिग्री। तो समांतर चतुर्भुज जिसका कोण समकोण होता है आयत कहलाता है। समांतर चतुर्भुज में जिसका कोण समकोण होता है आयत कहलाता है, तो अतः कोण पी क्यू आर एस एक आयत है। क्लियर है, समझ में आया? इसी के साथ हम लोग का 10.5 भी क्लियर हो गया। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को हर एक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं कि पढ़ाई कैसा लग रहा है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।